ऑल राइट गाइस, तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं 2024 के अंदर में क्या moto edge 40 neo जो है क्या उसका परफॉर्मेंस कैसा रहता है, और ये जो फोन है आपको 20,000 के रेंज में क्या आपको ये फ़ोन 2024 के अंदर में लेना चाहिए कि नहीं। मैंने इस फ़ोन को लगभग तीन से तीन महीना से ऊपर हो चुके हैं मुझे इसको यूज़ करते हुए, बट इस मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा और 2024 के अंदर में ये फ़ोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, सारे चीज़ को इसी वीडियोस के अंदर में कवर करते हैं। तो चलते हैं और वीडियोस को बिना देरी के हुए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स अगर मैं इस फोन की सबसे पहले अगर परफॉर्मेंस की बात कर लेता हूं तो परफॉर्मेंस इसका बहुत ही जबरदस्त दिया गया है। परफॉर्मेंस को लेकर के इसके अंदर में जो चिपसेट यूज किया गया है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी 7030 का प्रोसेसर यूज किया गया है, जिसका अंततः स्कोर अगर आप देखा जाए तो 6 लाख से ऊपर मतलब चली जाती है, 6 लाख प्लस ही रहती है, साढ़े छह लाख भी चली जाती है। तो देखा जाए तो प्रोसेसर जो है, चिपसेट जो है इंडियाज फर्स्ट, ये ऐसा प्रोसेसर है जो कि काफी अच्छा और काफी अच्छा इसका पॉजिटिव रिजल्ट भी निकल करके आती है। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप गेमिंग वगैरह करते होंगे तो गेमिंग वगैरह आप 60 FPS में आप इसमें आराम से कर सकते हो, कोई भी दिक्कत की बात तो नहीं आएगी। बट एक चीज मैं आपको कहना चाहूंगा कि ये जो फोन है अगर देखा जाए तो टोटली इसका परफॉर्मेंस मुझे अभी तक बेसिकली बहुत ही ज्यादा बेहतर लगी है, कोई प्रॉब्लम तो देखने को नहीं मिली है। बट हाँ, एक चीज मैंने इसमें एक चीज रियलाइज किया है कि इसका अंततः स्कोर अगर थोड़ा सा और भी ज्यादा होता, लगभग 7 लाख 8 लाख, जैसे कि 8020 का अगर प्रोसेसर होता, क्योंकि 2024 के अंदर में सेवन एस जेन टू वगैरह आ रहा ही है, तो सेवन एस जेन टू का जो प्रोसेसर और ये जो प्रोसेसर है एकदम सिमिलर सेम है। और आजकल तो आ रहे हैं, थोड़ा सा बढ़िएगा तो लगभग पैंतीस चालीस हजार में एट जेन टू टू या फिर थ्री का प्रोसेसर मिल जाता है, जिसका अंततः स्कोर लगभग one point four million, five million, two two million तक आपको आ रही है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। खैर इसका भी अंततः स्कोर काफी बढ़िया है, स्टेबल प्रोसेसर आती है। बात कर लेते हैं अब इसकी डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले मुझे अभी तक कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आई है। डिस्प्ले जबकि अच्छा दिया गया है, पी ओलेड डिस्प्ले यूज किया गया है, 6.55 इंच का डिस्प्ले है, बहुत ही कमाल का है, 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, पंच होल डिस्प्ले है और ये जो है कर्व डिस्प्ले है। जी हाँ, ये कर्व डिस्प्ले है। मैं इसलिए मैं इस फोन को रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि ये एक कर्व डिस्प्ले है और अब आपको अगर न्यू जनरेशन में अगर आप जी रहे हैं तो आपको लिटरली अगर आप ये फोन को अगर आप नहीं देखे होइएगा तो कोई भी शॉप पे जा करके इसको आप इन हैंड में अगर आप ले करके देखोगे काफी मस्त लगने वाली है। तो डिस्प्ले वगैरह काफी बढ़िया है, कलर्स वगैरह काफी अच्छे निकल करके आते हैं, 1300 का ब्राइटनेस दिया गया है।
मतलब जितना तारीफ किया जाए डिस्प्ले उतना ज़्यादा बेहतर निकाल करके देती है। परफॉर्मेंस वगैरह तो बढ़िया है ही, डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छे दिए गए 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। अब बात कर लेते हैं इस फोन की मल्टीमीडिया को लेकर के। तो मल्टीमीडिया को लेकर के मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि इसमें जो है एचडीआर तो आपको डिस्प्ले मिलती है, बट एक चीज इस फोन के अंदर में प्रॉब्लम है। अब वो क्या प्रॉब्लम है वो चीज मैं आप लोग को बता देता हूं। इस फोन के अंदर में आप एचडीआर कंटेंट नहीं देख पाओगे, जबकि वाइड वाई एल वन का सपोर्ट दिया गया है, L P D D R four X RAM भी दिया गया है, बट पता नहीं क्यों, हो सकता है कि अपडेट आने के बाद ये चले, बट अभी फिलहाल नहीं चल रही है। हाँ, आप यूट्यूब वगैरह में आप एचडीआर कंटेंट का मजा ले सकते हैं, वहां पे दिया गया है, बट नेटफ्लिक्स वगैरह में नहीं चल रहे हैं, तो ये एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है इस फोन के अंदर में। एक चीज इसमें अच्छी बात क्या है कि इसमें आपको मिल जाती है एटमॉस डॉल्बी साउंड मिल जाती है, तो ये कमाल का फोन है कि अगर आप इसमें वीडियोस वगैरह देखते हो, मल्टीमीडिया यूज करते हो, तो आपको एक नेक्स्ट लेवल ऊपर लेकर के जाती है। तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है, बट हाँ एचडीआर आपको इसमें नहीं चलती है। इसमें आपको मिल जाती है बैटरी तो आपको अच्छा मिल जाती है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिल जाती है, 68 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, I P sixty eight का रेटिंग मिल जाती है, जो कि अगर आप धूल धुलकन या फिर स्विमिंग वगैरह करते हो, बारिश बारिश में भीगते हो, तो ये फोन को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब बात कर लेते हैं कैमरा, क्योंकि इस फोन का सबसे जो एक और चीज जो मेन चीज है 2024 के अंदर में, ये कैमरा। तो कैमरा इसके अंदर में दो सेटअप्स मिलते हैं और ये दो सेटअप्स में आपको मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल्स को देखने को मिलती है और दूसरा 13 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल, और फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल्स के देखने को आपको मिल जाती है। अगर पिक्चर्स की बात कर लेते हैं तो पिक्चर्स काफी अच्छे निकाल करके देते हैं, इसका डिटेल वगैरह, पोर्ट्रेट शॉट्स वगैरह काफी बढ़िया निकाल करके देते हैं। और फ्रंट कैमरा से सेल्फी वगैरह भी आप काफी अच्छे अच्छे ले सकते हैं। लो लाइट कंडीशन में इसका कैमरा और भी ज्यादा परफॉर्म करती है और आईओएस हो जा होने के वजह से इसका जो कैमरा का क्वालिटी है काफी बेहतरीन निकाल करके आपको डिटेल्स देते हैं। एक चीज मैं यहां पे डिस्कस करना चाहूंगा कि इस फोन के अंदर में तो अल्ट्रा वाइड एंगल दिए हैं 13 मेगापिक्सल्स के, जिससे आप माइक्रो शॉट्स वगैरह भी ऑटो ले सकते हैं। लेकिन एक चीज क्या आपको पता है कि महंगे महंगे फोन अगर आप देखोगे तो 8 ही मतलब 8 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल दे दिए जाते हैं, बहुत में तो सिर्फ 2 मेगापिक्सल्स का depth sensor, ultra wide angle का नामो निशान नहीं है, जबकि महंगे महंगे फोन की अगर मैं बात कर लेता हूं तो, बट इसके अंदर में दिया गया है, तो ये बहुत अच्छी बात है। बात कर लेते हैं अब वीडियोग्राफी की, तो वीडियोग्राफी आप बैक रियर कैमरा से जो है उससे आप फोर के थर्टी एफ पी एस में सिर्फ उसी से नहीं, अल्ट्रा वाइड एंगल जो 13 मेगापिक्सल्स का है उससे भी आप निकाल पाओगे, तो ये वीडियोग्राफी के लिए बहुत बढ़िया है। फ्रंट कैमरा से बात कर लेते हैं तो फ्रंट से आप full, sorry full H D thirty F P S में आप इसमें वीडियो शूट कर पाओगे, तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है कि फुल एच डी थर्टी एफ में आप इसमें वीडियो शूट कर पाओगे। स्टेबल्स वगैरह काफी अच्छे दिए गए हैं, इसमें एडवेंचर्स वाले कुछ फीचर्स वगैरह दिए गए हैं जो कि गो प्रो वगैरह में आते हैं उस टाइप का, तो इसमें बहुत कुछ दिया गया है। और जो मेन चीज है इसमें बाकी छोटे मोटे सेंसर्स, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है। उसके बाद इसमें आपको जो निगेटिव पॉइंट मैं बता रहा हूँ, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक होना चाहिए था बट इसमें नहीं दिया गया, कर्व डिस्प्ले होने के वजह से शायद। तो ये सब चीज छोटे मोटे प्रॉब्लम है। बाकी जो आपको सेंसर्स वगैरह है सारे हैं, पोर्ट्रेट्स वगैरह सारे चीज दिए गए हैं। उसके बाद कनेक्टिविटी में सारे चीज आते हैं, एनएफसी वगैरह भी आते हैं, तो उसके लिए एक लाइक बनती है। तो टोटल अगर देखा जाए तो अभी 2024 के अंदर में मतलब ये जो फोन है ट्रेंड करेगी और आपको 20,000 में अगर ये फोन मिल रही है अगर इन स्टॉक में तो आप डेफिनेटली आप इसे ले सकते हैं। आउट ऑफ स्टॉक ज्यादातर चल रही है मार्केट में क्योंकि इस फोन का डिमांड ही इतना ज्यादा है। ये फोन देखा जाए तो कंप्लीट देखने में भी एकदम लगती है कि एकदम फ्लैगशिप लेवल की है, तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। और हाँ, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो बस यही थी आज की वीडियोस, मिलते हैं अगली वीडियोस में, तब तक के लिए गुड बाय।